Hello everyone, welcome to TutorialsPoint. आज इस वीडियो में एक और प्रॉब्लम सॉल्व करेंगे हमारे chapter areas of parallelograms and triangle से, क्योंकि इस चैप्टर में हमने सब कुछ पढ़ लिया है, सब कुछ समझ लिया है, इससे रिलेटेड कुछ प्रॉब्लम्स भी सॉल्व किए, तो ये हमारी आखिरी प्रॉब्लम होने वाली है इस चैप्टर से रिलेटेड। तो देखिए ये थोड़ा सा अलग टाइप का प्रॉब्लम है, इसमें कंसेप्ट वही यूज होंगे पर इसमें प्रूव चीज अलग करनी है। तो सबसे पहले प्रॉब्लम ही देख लेते हैं क्या है। इन फिगर बिलो हमारे पास एक फिगर दी गई है, area of DRC is equal to area of DPC। अब आपको यहाँ पे ये जो डीआरसी ट्रायंगल दिख रहा है और डीपीसी, ये दोनों ट्रायंगल्स का एरिया बोल दिया है कि आपस में इक्वल है। और क्या कहा है, and area of BDP and area of ARC ये भी इक्वल है। मतलब कि ये जो बड़ा आपको ट्रायंगल दिख रहा है बीडीपी और एआरसी, इन दोनों बड़े ट्रायंगल्स का एरिया भी आपस में इक्वल है, ये भी बोला है। Show that both the quadrilaterals ABCD and DCPR are trapeziums. अब देखिए यहाँ पे हमें प्रूव क्या करना है, प्रूव थोड़ी एक नई चीज करनी है जो कि अब तक आपने प्रॉब्लम्स में नहीं देखा। हमें प्रूव करना है कि आपके पास जो ये दो क्वाड्रिलेटरल्स दिख रहे हैं, एक तो एबीसीडी ये वाला और एक डीसीपीआर ये वाला, ये दोनों क्वाड्रिलेटरल्स हमें प्रूव करना है कि ट्रेपेजियम्स हैं। तो सबसे पहले तो ये याद कीजिए कि ट्रेपेजियम होता क्या है। ट्रेपेजियम वो क्वाड्रिलेटरल है जिसका एक pair of opposite side parallel होते हैं आपस में, है ना। तो हमें यहाँ पे जो फिगर दिख रही है इसमें एबीसीडी को ध्यान से देखें तो ये दोनों लाइंस तो आपको देखने में ही समझ में आ रहा होगा कि पैरेलल नहीं है। अगर मैं एबी और डीसी को आपस में पैरेलल प्रूव कर दूं और ये क्वाड्रिलेटरल भी है, तो ऑब्वियस सी बात है कि एबीसीडी एक ट्रेपेजियम होगा। सेम केस यहाँ पे डीसीपीआर में, क्योंकि डी, डीआर और सीपी ये भी आपस में दिख रहा है कि पैरेलल नहीं है, तो ऑब्वियस है कि डीसी और पीआर को अगर हम पैरेलल प्रूव कर दें तो ये भी एक ट्रेपेजियम हो जाएगा प्रूव, है ना। तो यही अप्रोच हम रखने वाले हैं। और यहाँ पे हमें दिया क्या है कि हमें दो ट्राइंगल्स हैं, मतलब दो दो पेयर्स हैं, एक तो ये डीसीआर और डीसीपी, ये दोनों का एरिया आपस में इक्वल है, और ये बड़े वाले बीडीपी एंड एसीआर, इनका एरिया आपस में इक्वल है। इन्हीं का यूज करके हम प्रूव करेंगे कि ये दोनों क्वाड्रिलेटरल्स ट्रेपेजियम है। ठीक है, सबसे पहले हम देख लेते हैं कि हमारा जो डीसीपी और डीसीआर है वो हमें दिया है। तो उन दोनों ट्राइंगल्स में देखिए आपको क्या दिया है, एक तो ये दोनों आपके सेम बेस पर लाई करते हैं, यानी कि डीसी पर। आप देख रहे होंगे इन दोनों का बेस सेम है, है ना। अब इनका बेस भी सेम है और हमें गिवन पार्ट था कि इन दोनों का एरिया भी इक्वल है। ठीक, अब आप याद कीजिए आपने पढ़ा है कि अगर दो ट्रायंगल सेम बेस पर हों, उनका एरिया भी इक्वल हो, तो वो क्या होते हैं, पैरेलल लाइंस के बीच में लाई करते हैं। ठीक, अब ये दोनों ट्रायंगल्स जो हैं इनका बेस है डीसी, इन दोनों का एरिया ऑलरेडी इक्वल है और ये दोनों ही डीसी और पीआर के बीच में लाई करते हैं। इट मींस कि डीसी और पीआर आपस में पैरेलल हुए, ठीक है। अगर डीसी और पीआर आपस में पैरेलल हैं और ये दोनों ही साइड्स हमारे इस जो एक क्वाड्रिलेटरल है इसमें लाई करती हैं, इसमें हमें ये पेयर मिल गया ऑपोजिट साइड का कि ये पैरेलल है, तो हम कह सकते हैं कि ये क्वाड्रिलेटरल हमारा ट्रेपेजियम है। जैसा मैंने आपको बताया कि एक ट्रेपेजियम वो क्वाड्रिलेटरल है जिसका one pair of opposite side आपस में पैरेलल होता है। तो यहां से हमें पहला पार्ट तो मिल गया कि डीसीपीआर एक ट्रेपेजियम है। अब देखिए सेकंड पार्ट में थोड़ा सा ट्रिकी है, क्यों? क्योंकि वहां पे हमें ये दोनों ट्रायंगल्स का एरिया इक्वल नहीं दिया है, बल्कि हमें बड़े ट्रायंगल्स जो ये बन रहे हैं इनका एरिया इक्वल दिया है। अब देखिए हम क्या यूज करेंगे, हम थोड़ा सा यहाँ पे ट्रिक यूज करेंगे, वो ये है कि हम इस बड़े ट्रायंगल में से अगर मैं इस ट्रायंगल का एरिया सब्ट्रैक्ट कर दूं तो मेरे पास ये ट्रायंगल बचेगा, ठीक। सेम केस इस बड़े ट्रायंगल में से, मतलब एसीआर में से अगर मैं डीसीआर का एरिया सब्ट्रैक्ट कर दूं तो मेरे पास ये ट्रायंगल बचेगा। अभी बड़े वालों का आपस में एरिया इक्वल है, इन दोनों नीचे वाले छोटे ट्रायंगल्स का आपस में एरिया इक्वल है, तो इक्वेशन पे भी कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो वही चीज हम यहाँ यूज करने वाले हैं। हमें दिया है area of BDP is equal to area of ARC, हमें यह भी दिया है डीपीसी और डीआरसी का भी इक्वल है। इक्वेशन वन और इक्वेशन टू इनको मान लेते हैं, इक्वेशन टू को वन में से सब्ट्रैक्ट करते हैं तो हमें मिलेगा एरिया ऑफ बीडीपी, ये बड़े ट्रायंगल का एरिया में से हम डीसीपी को माइनस कर देते हैं, ठीक। सेम हम एआरसी यानी कि इस बड़े ट्रायंगल में से ये जो डीसीआर है इसको माइनस कर देते हैं, क्योंकि ये दोनों हमारे आपस में इक्वल थे तो ये इक्वेशन पे कोई फर्क नहीं पड़ा, है ना। अब देखिए जब बीडीपी में से डीपीसी माइनस करेंगे तो जैसा मैंने आपको बताया कि बीडीपी ये बड़ा ट्रायंगल है, डीसीपी ये आपका छोटा ट्रायंगल है, तो आपका एरिया ये बचेगा, क्योंकि बड़े में से आपने ये वाला हिस्सा हटा दिया तो ये वाला ट्रायंगल का एरिया बचा, तो यानी कि बीडीसी का एरिया। सेम एआरसी में से अगर आप डीआरसी का एरिया हटाएंगे तो आपके पास एसीडी एडीसी इसका एरिया बचेगा, एंड इक्वेशन के अकॉर्डिंग ये दोनों इक्वल आ गए। अब आपको वो दोनों ट्रायंगल्स मिल चुके हैं जो इस क्वाड्रिलेटरल के अंदर हैं, है ना। अब देखिए सेम चीज जो हमने नीचे वाले क्वाड्रिलेटरल के साथ किया वही ऊपर में करेंगे कि हमें यहाँ पे दोनों ट्रायंगल्स में क्या मिला कि ये दोनों सेम बेस डीसी पर लाई करते हैं, दोनों का एरिया आपस में इक्वल है। इट मींस कि डीसी और एबी आपस में पैरेलल होंगे, क्योंकि दो ट्रायंगल्स जो सेम बेस पर लाई करें जिनका एरिया इक्वल हो वो दोनों सेम पैरेलल्स के बीच में लाई करते हैं। इसी का यूज करते हुए हमने कहा कि DC is parallel to AB. अब अगर एबीसीडी जो हमारा क्वाड्रिलेटरल है उसमें one pair of opposite side आपस में पैरेलल है तो इट मीन्स कि ए बी सी डी एक ट्रेपेजियम है एंड यही हमें इस प्रॉब्लम में प्रूव करना था। थोड़ा सा अलग टाइप की प्रॉब्लम थी, पर हमारे चैप्टर से रिलेटेड क्यों थी? क्योंकि हमने वही थ्योरम यूज की जो हमने इस चैप्टर में पढ़ी थी कि ट्रायंगल्स जिनका बेस सेम हो, एरिया इक्वल हो, तो वो सेम पैरेलल्स के बीच में लाई करते हैं। इसी का यूज करके हमने इन दोनों क्वाड्रिलेटरल्स को ट्रेपेजियम प्रूव करना था, जो कि हमें करना था। तो इसी तरह की प्रॉब्लम्स को आप ऐसे सॉल्व कर सकते हैं। ओके गाइस, थैंक यू।